हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? होप कि अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो में हम करेंगे Linux की एक और इम्पोर्टेंट टर्म। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए let us get into it. So students, आज हम जो कवर करने वाले हैं that is what is mount point in Linux. Linux जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें ये जो टर्म है Mount Point, ये क्या होता है। Let us move on to that. Mount point in Linux, right? So what is a mount point? A mount point is a directory जो कि जनरली क्या होती है, एम्प्टी होती है। In the current accessible file system on which an additional file system can be mounted, right? हमने बार बार एक चीज़ को मेंशन किया है अपने पिछली क्लासेस में भी, पिछले वीडियोस में भी, कि Linux operating system हर एक चीज़ को एक फाइल मानता है। Everything in Linux is file, चाहे वो कोई आप डिवाइस उसके साथ अटैच करते हो या फिर उसके अंदर आप कोई डायरेक्टरी बनाते हो या कोई इंडिविजुअल फाइल है, एज ए होल कलेक्टिवली हम उसको क्या कहते हैं, फाइल, राइट। और हमारा जो भी मेमोरी स्टोरेज है उसमें लॉजिकल वॉल्यूम मैनेजमेंट के द्वारा हम एक फाइल सिस्टम इंस्टॉल करते हैं, जिससे कि हम किसी भी स्टोरेज डिवाइस या पार्टीशन के अंदर डाटा को असेस कर पाते हैं, राइट। तो यहाँ पर जो हमारा मेमोरी स्टोरेज जो कंप्यूटर के साथ अटैच्ड पहले से होता है, जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल्ड रहता है, वो चीज़ें तो पहले ही ऑलरेडी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में माउंटेड होती हैं, मीन्स उनकी कॉरस्पॉन्डिंग डायरेक्टरीज वहाँ पर आपके फाइल हायरार्की सिस्टम में पहले से होती हैं। लेकिन अगर हम कोई एडिशनल स्टोरेज डिवाइस अपने कंप्यूटर के साथ अटैच करना चाहें तो उस स्टोरेज डिवाइस के अंदर जो डाटा है उसको असेस करने के लिए भी हमें उसमें जो फाइल सिस्टम होगा उसे असेस करने के लिए जो सबसे ज़रूरी काम करना पड़ेगा सबसे पहले, उसी को हम क्या कहते हैं, माउंटिंग। और ये जो Mount Point है ये कोई अलग चीज़ नहीं है, पॉइंट वर्ड से आपने कंफ्यूज नहीं होना है कि ये कोई पॉइंट है। This is nothing like a point, this is a folder और डायरेक्टरी, एक कंटेनर वहाँ पर है, राइट। उसमें आपका जो भी डिवाइस आप एक्सटर्नल अपने कंप्यूटर के साथ अटैच करते हो उसका जो फाइल सिस्टम है वो उस डायरेक्टरी में आ जाएगा और उस एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस के अंदर जो भी डाटा है उसको आप असेस कर पाओगे, राइट। जब तक कोई भी स्टोरेज, कोई भी पार्टीशन Mount नहीं होता है तब तक हम उसके अंदर डाटा को असेस नहीं कर पाते हैं, राइट। तो किसी मेमोरी स्टोरेज, किसी पार्टीशन में अगर डाटा को हमने असेस करना है तो उसको सबसे पहले Mount करना ज़रूरी है। और Mount करने का मतलब है कि वहाँ पर कोई पहले से एग्जिस्टिंग डायरेक्टरी हो या फिर आप उसके लिए एक स्पेशल डायरेक्टरी अपने हिसाब से वहाँ पर बनाएँ जिसमें कि आप उसको Mount करें, उस डायरेक्टरी में उसके डाटा को असेस कर पाएँ, right. For example external storage media, हमारे जो एक्सटर्नल स्टोरेज मीडिया होते हैं जैसे कि आपकी सीडीज़ होती हैं या फिर आपकी पहले फ्लॉपी डिस्क्स होती थी, या जैसे कि आपका एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस एक पेन ड्राइव भी हो सकता है, उसको जब हम अपने कंप्यूटर में अटैच करते हैं तो वो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास जो फाइल हायरार्की सिस्टम है, जो हमारे पास ट्री बेस्ड स्ट्रक्चर है Linux में, उसमें वो टॉप लेवल की एक डायरेक्टरी वहाँ पर रहती है एम एन टी, उसके अंदर, उस डायरेक्टरी के अंदर फर्दर सब डायरेक्टरीज बनती हैं इन सब डिवाइसेस के लिए अलग से। पहले जो हमारे Linux या यूनिक्स लाइक सिस्टम होते थे वहाँ पर हमें हर एक डिवाइस को Mount कमांड से Mount करना पड़ता था और हर बार उन्हें Unmount करना पड़ता था। लेकिन अब जो हमारे पास मॉडर्न डिस्ट्रीब्यूशंस हैं, जैसे कि हमारे पास Linux की जो डिस्ट्रीब्यूशन है उबुंटू, वैसी वैसी डिस्ट्रीब्यूशंस में इस तरह के जो आपके कॉमन स्टोरेज डिवाइसेस हैं उनके बाय डिफ़ॉल्ट इस एम एन टी फोल्डर के अंदर पहले से Mount Point बने बनाए आते हैं, ताकि जैसे ही आप उस पर्टिकुलर स्टोरेज डिवाइस को अपने कंप्यूटर से अटैच करते हो तो वो फट से आपको ऑटोमेटिकली उसकी माउंटिंग करके दे देता है और आप रेडीली उसमें जो डाटा है उसको असेस कर पाते हो, राइट। तो जैसे कि हमारे यहाँ पर एम एन टी के अंदर कोई अगर आपके पास सी डी रोम के लिए वहाँ से सब डायरेक्टरी पहले से बनी होती है, तो यहाँ पर जो एम एन टी डायरेक्टरी के अंदर सी डी रोम डायरेक्टरी बनी, that is the mount point. ये जो डायरेक्टरी है वो Mount Point है उस सी डी आपकी जो कॉम्पैक्ट डिस्क है उसके लिए। या फिर आपके पास कोई फ्लॉपी है तो आपके एम एन टी डायरेक्टरी के अंदर एक जो अंदर और डायरेक्टरी बनी फ्लॉपी करके, that is the mount point for that floppy disk, right. The default mount points for a system are the directories in which file systems will be automatically mounted unless told by the user to do otherwise.
They are listed in the etcetera F S tab folder. तो बोलने का मतलब क्या है कि हमारे पास जो कॉमन जो हमारे स्टोरेज डिवाइसेस होते हैं, सेकेंडरी डिवाइसेस, जिसमें कि हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह और जो और एप्लीकेशंस वहाँ पर इंस्टॉल्ड रहती हैं, तो उन्हें हमें बार-बार Mount करने की ज़रूरत नहीं होती। वहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास क्या होती है सिस्टम में, जो आपका फाइल हायरार्की सिस्टम है उस स्ट्रक्चर के अंदर पहले से आपकी डायरेक्टरीज बनी होती हैं और वो हर बार जैसे ही आपका कंप्यूटर ऑन होता है तो ऑटोमेटिकली वो क्या हो जाती है, Mount हो जाती है, अनलेस, राइट। वैसे तो वो उन पर्टिकुलर जो डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरीज हैं वहाँ पर ऑटोमेटिकली Mount हो जाएंगी, लेकिन अगर किसी वजह से आप चाहो कि वो वाली जो आपके Mount पॉइंट्स हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट हैं, अगर वहाँ पर उन डायरेक्टरीज में आपने उन पर्टिकुलर स्टोरेज पार्टीशंस को असेस नहीं करना है, किसी और Mount Point पे या किसी और डायरेक्टरी पे आपने उनको असेस करना है, तो आप वैसा भी कर सकते हो, राइट। इन सिंपल वर्ड्स अगर हम नटशेल में इसको कहना चाहें Mount Point को, तो mount point is nothing but a directory meant for accessing data in a storage device और पार्टीशन, राइट। तो Mount Point कुछ नहीं है बल्कि डायरेक्टरी है एक, जो कि हमें किसी भी पर्टिकुलर स्टोरेज डिवाइस या उसके किसी पार्टीशन में डाटा को असेस करने के लिए परमिट करती है। अगर हम Mount Point किसी स्टोरेज डिवाइस के लिए क्रिएट नहीं कर पाते हैं, या इन अदर वर्ड्स अगर हम उसको Mount नहीं कर पाते हैं, तो हम उसके फाइल सिस्टम को, उसके अंदर डाटा को असेस नहीं कर पाएंगे किसी भी कॉस्ट के ऊपर। Then students we come on to जो हम बात कर रहे थे कि हम इनको Mount करते हैं, Unmount करते हैं। एक बार फिर से मैं आपको बता दूंगा कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो जो आपके मेजर फाइल सिस्टम्स हैं उनके लिए माउंटिंग और जो Mount पॉइंट्स हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट वो करके रखता है और आपको हर बार उनको Mount या Unmount करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन फॉर वन रीज़न और अनदर, किसी कारण से आप किसी पर्टिकुलर स्टोरेज डिवाइस को Mount करना चाहते हो नए सिरे से, या फिर उसको आप डिफ़ॉल्ट लोकेशन के बजाय किसी और डायरेक्टरी पे उसको Mount करना चाहते हो, तो आपका जो प्रोसीजर आएंगे, जो कमांड्स आएंगी, वो आपको क्या करेंगी, उस उनको हम क्या कहेंगे, माउंटिंग और अनमाउंटिंग हमने किसी पर्टिकुलर डिस्क को करना है। तो we can mount any storage device और पार्टीशन इन एनी अदर डायरेक्टरी। यहाँ पर जो डिवाइस और पार्टीशन की बात आ रही है, तो यहाँ पे मैं एक बार और आपको बता देना चाहूँगा कि डिवाइस मीन्स पूरा का पूरा डिवाइस। हो सकता है कि उस डिवाइस की हम फर्दर पार्टीशंस कर दें, राइट। तो अगर हमने फर्दर पार्टीशन किए हैं तो उन पार्टीशंस को हमें अलग-अलग से क्या करना पड़ेगा, वहाँ पर Mount करवाना पड़ेगा। बेशक वो फिर से आपके जो एलवीएम में लॉजिकल वॉल्यूम्स में फिर से एक दूसरे को स्पैन कर सकते हैं, लेकिन डिवाइस मीन्स पूरी की पूरी डिस्क और उसके अंदर उसके पार्टीशन, तो वो एक ही बात है। अगर पूरे के पूरे डिवाइस को आपने इकट्ठा Mount करना है तब भी, या फिर आपने किसी पूरे डिवाइस के किसी पर्टिकुलर पार्टीशन को Mount करना है तो वैसा भी किया जा सकता है। इसीलिए हम बार बार वहाँ पर मेंशन कर रहे हैं डिवाइस ऑब्लिक पार्टीशन, राइट। तो हम कभी भी किसी भी स्टोरेज डिवाइस या उसके पार्टीशन को किसी भी डायरेक्टरी में क्या कर सकते हैं, Mount कर सकते हैं, राइट। किसी भी डायरेक्टरी मींस डिफ़ॉल्ट को छोड़ के, अगर आपका operating system by default automatically boot होने के ऊपर उसको किसी डिफ़ॉल्ट सिस्टम में करता है तो वेल एंड गुड, अदर आप उसको कहीं और करवाना चाहते हो तो आप Mount कमांड का इस्तेमाल कर सकते हो, जिसका कि सिंटैक्स क्या रहता है, राइट। प्रॉम्प्ट के बाद क्या लिखोगे, Mount, और उसके बाद आप, आपको पता है जो आपके डिवाइसेस होते हैं, जो जितने भी एक्सटर्नल डिवाइसेस आप वहाँ पर लगाते हो तो वो कहाँ रहते हैं, डेव फोल्डर में, और फिर आप डिवाइस का नाम वहाँ पर लिखोगे और उसके बाद स्पेस देके आप डायरेक्टरी नेम दोगे कि कौन सी डायरेक्टरी में आप उसको Mount करवाना चाहते हो, मीन्स कौन सी डायरेक्टरी के अंदर आपको उसका डाटा मिलेगा, राइट। फॉर एग्जांपल Mount, और हम यहाँ पे डेव फोल्डर में आपका डिवाइस है सी डी रोम, और उस सी डी रोम को हम पहले आपने पिछले एग्जाम्पल में वहाँ पे किया था कि वो बाय डिफ़ॉल्ट एम एन टी के अंदर सब डायरेक्टरीज बनाता है, सी डी रोम वहाँ पे करता है। लेकिन अगर आप सी डी रोम को वहाँ से Mount ना करवा के कहाँ करवाना चाहते हो, सपोज मैं अपनी होम डायरेक्टरी में एक सब डायरेक्टरी बनाता हूँ माई सी डी रोम, उस डायरेक्टरी में अगर मैं इसको Mount करवा के वहाँ पे असेस करना चाहता हूँ तो वैसा भी मैं कर सकता हूँ, राइट। Then अगर आपको Mount करवा के कभी उसको क्या करना है, सेफली वहाँ से रिमूव करना है, आपने जो पेन ड्राइव या सी डी ड्राइव वहाँ से किया है उसको हमने क्या करना है, बाहर निकालना है, राइट। तो उसको हम क्या करेंगे, for unmounting any storage partition और device we use unmount command. तो यहाँ पर हम जो कमांड यूज़ करेंगे that will be unmount, और सिंपली हम वो जो डायरेक्टरी है, जो उसका Mount Point है, जिस डायरेक्टरी के अंदर वो हमने Mount किया हुआ है उसका नाम देंगे, और अब वहाँ से वो क्या हो जाएगा, Unmount हो जाएगा। अब अगर आप उस डायरेक्टरी में जाके देखोगे तो वो डायरेक्टरी आपको क्या मिलेगी, खाली मिलेगी, right. So students, this was something about a very important term in Linux, that is mount point. Mount point क्या होती है, एक डायरेक्टरी होती है। कभी भी हमने किसी भी स्टोरेज डिवाइस या उसके पार्टीशन को असेस करना है तो हमें सबसे पहले अपने फाइल हायरार्की सिस्टम में उसको क्या करना पड़ेगा, Mount करना पड़ेगा और उसके फाइल सिस्टम को वहाँ पर असेस करने के लिए, राइट, एक डायरेक्टरी वहाँ पे क्रिएट करनी पड़ेगी और उसके अंदर फिर हम उसके डाटा को क्या कर सकते हैं, असेस कर सकते हैं।
So that is, uh, I think very much clear now कि mount point is nothing but a directory for accessing any additional file system on your computer. So that's all uh, for today's uh, video. I think आपको ये अच्छी तरह से समझ आया है। कहीं पे भी आपको डाउट होता है, कंफ्यूजन होता है, तो आप पक्का कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, आपके डाउट को वहाँ पर रिमूव करने की पूरी कोशिश की जाएगी। So students, see you very soon in the next video. Keep following, keep liking, keep sharing. Until then, keep studying, keep revising. Have a nice time. Goodbye.